Hello everyone and welcome to study with Sunil. देखिए दोस्तों, किसान आंदोलन किसान आंदोलन आपके एग्जाम के दृष्टिकोण से वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। अगर आप पटवारी के एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं या फिर REET के एग्जाम की, राजस्थान पुलिस की, हर एक एग्जाम में किसान आंदोलन से रिलेटेड क्वेश्चन आंसर पूछे जाते हैं। इस वीडियो में अपन बिजौलिया किसान आंदोलन के बारे में जितने भी फैक्ट्स बनते हैं उन सभी के बारे में बात करेंगे। सो काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इसलिए आप इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना। मेरे हर एक वीडियो की पीडीएफ और नोटिफिकेशन अगर आपको चाहिए तो आप मुझे Telegram Channel के ऊपर जरूर फॉलो कर लेना। देखिए, अगर आपको ये राइटिंग समझ में नहीं आ रही है तो एक बार आप अपनी कॉपी में झाँक कर देख लेना, फिर आपको समझ में आ जाएगी, वरना मैं साथ साथ में बोल ही रहा हूँ तो शायद राइटिंग का कोई इश्यू आपको नहीं होना चाहिए। देखिए, बिजौलिया किसान आंदोलन, बिजौलिया जो किसान आंदोलन है वो अट्ठारह सौ सत्तानवे से लेकर उन्नीस सौ इकतालीस तक, यानी कि कहने का मतलब है ये चौवालीस वर्षों तक किसान आंदोलन, बिजौलिया किसान आंदोलन चला था। बिजौलिया मेवाड़ रियासत के ऊपरमाल जागीर का सदर मुकाम था। बिजौलिया जो था वो मेवाड़ रियासत का ऊपरमाल जागीर का भाग था और बिजौलिया प्रथम श्रेणी का परगना था मेवाड़ रियासत का, मेवाड़ रियासत का प्रथम श्रेणी का परगना था। राजस्थान में जो किसान आंदोलन है वो प्रारंभ होने की अगुवाई किसके द्वारा की गई थी? मेवाड़ के द्वारा ही की गई थी। राजस्थान में किसान आंदोलन प्रारंभ करने की अगुवाई कौन सी रियासत के द्वारा निम्नलिखित में से की गई थी? एग्जाम में ऐसे क्वेश्चन पूछा जाता है तो मेवाड़ क्या होगा वहां पर इसका करेक्ट आंसर होगा। बिजौलिया की स्थापना भरतपुर के जगनेर निवासी अशोक परमार के द्वारा की गई थी। बिजौलिया की स्थापना किसने की थी? अशोक परमार ने की थी और भरतपुर के वो जगनेर का निवासी था। खानवा के युद्ध में जो महाराणा सांगा था वो अशोक परमार से काफ़ी प्रभावित हुआ और अशोक परमार की जो वीरता थी उसको देखकर महाराणा सांगा ने अशोक परमार को बिजौलिया की जागीर प्रदान कर दी थी। बिजौलिया का जो प्राचीन नाम था वो क्या था? विजयावल्ली या फिर विजयालय। अब वर्तमान में बिजौलिया कहाँ पर स्थित है? तो वर्तमान में जो बिजौलिया है वो कहाँ पर है? भीलवाड़ा जिले में है। राजस्थान का जो भीलवाड़ा जिला है वहाँ पर वर्तमान में बिजौलिया स्थित है। और बिजौलिया में धाकड़ जाति के सर्वाधिक किसान निवास करते थे। कौन सी जाति के? धाकड़ जाति के बिजौलिया में सर्वाधिक किसान निवास करते थे। देखिए, आंदोलन जब प्रारंभ हुआ था, बिजौलिया किसान आंदोलन जब प्रारंभ हुआ था तो यहाँ का ठिकानेदार कौन था? यानी कि बिजौलिया का ठिकानेदार कौन था? तो कौन था वो? रावत कृष्ण सिंह था। और आंदोलन प्रारंभ होते समय मेवाड़ का महाराणा कौन था? फतेह सिंह था। ये दोनों क्वेश्चन आपको एग्जाम में पूछे जाते हैं कि बिजौलिया किसान आंदोलन शुरू होते समय बिजौलिया का ठिकानेदार कौन था? तो रावत कृष्ण सिंह था। और बिजौलिया आंदोलन प्रारंभ होते समय मेवाड़ का महाराणा कौन था? तो कौन था वो? फतेह सिंह था। बिजौलिया की जो जनता थी उसके ऊपर चौरासी प्रकार की लाग बाग थी। लाग बाग का मतलब चौरासी प्रकार के कर वहाँ पर लगाए गए थे, जिसमें किसान को उपज का पचास प्रतिशत लगान के रूप में देना पड़ता था। तो आप समझ सकते हैं कि जो किसानों की जो आर्थिक दुर्दशा थी वो कितनी बुरी तरीके से वहाँ पर हो गई थी। अगर किसान जैसे दो बोरी अगर गेहूं उत्पादित करता है तो उसमें से एक बोरी तो उसको लाग बाग के रूप में ही देनी पड़ जाती थी। राजस्थान का ये सबसे बड़ा अहिंसात्मक आंदोलन है। कौन सा? बिजौलिया किसान आंदोलन। इसकी शुरुआत हुई थी अठारह में, अठारह सौ सत्तानवे में इस बिजौलिया किसान आंदोलन की शुरुआत हुई थी। अठारह सौ सत्तानवे में बिजौलिया में जो गिरधारीपुरा नाम का एक गांव है, वहाँ पर एक किसान की मौत हो गई थी। तो उस किसान का जो मृत्यु भोज है वो चल रहा था और उस मृत्यु भोज के ऊपर काफ़ी बड़ी मात्रा में वहाँ पर किसान एकत्रित हुए थे। किसानों ने कृष्ण सिंह के अत्याचारों से महाराणा जो फतेह सिंह था उसको अवगत कराया। महाराणा फतेह सिंह को कृष्ण सिंह के अत्याचारों के बारे में बताया कि हमें किस तरीके से वो ये लाग बाग है, ये कर चौरासी प्रकार के कर लगाकर हमारी जो उपज है उसका पचास प्रतिशत भाग है वो अकेले वहाँ पर ले जाता है और हमारे खाने के लिए भी दाने वहाँ पर नहीं बचते। तो बाद में नानजी और ठाकरी पटेल को उदयपुर भेजा। इसके अलावा महाराणा ने इसकी जांच करने के लिए, ये जो मैटर था सारा, इसकी जांच करने के लिए हामिद हुसैन को भेजा था। हामिद हुसैन एक राजस्व अधिकारी था जिसने किसानों की मांगों को उचित ठहराया। उसने कहा कि किसान इस मृत्यु भोज में जो भी मांग कर रहे हैं वो सारी जो मांगे हैं वो उचित हैं, लेकिन मेवाड़ सरकार ने इसके ऊपर कोई भी कार्रवाई नहीं की, जिससे बाद में प्रभावित होकर कृष्ण सिंह ने नानाजी और जो ठाकरी पटेल थे उसको बिजौलिया से निष्कासित कर दिया। उन्नीस सौ तीन ईस्वी में कृष्ण सिंह ऊपरमाल के ऊपर चौरी की लाग नाम से एक और कर लगाता है। चौरी की लाग नाम से एक और कर लगाता है। इस कर में होता क्या था कि बिजौलिया में ऊपरमाल जागीर में जो भी कोई किसान अगर अपनी लड़की का विवाह करता था तो उसको पाँच रुपये टैक्स के रूप में, कर के रूप में देने पड़ते थे। ये चौरी की लाग नाम से एक और कर लगा दिया गया था। तो किसानों ने इस कर का विरोध किया और आखा तीज के ऊपर यानी कि वैशाख शुक्ल तृतीय के ऊपर जो बुआई होती है खेतों में, वो बुआई करने से उन्होंने मना कर दिया। खेतों की बुआई उन्होंने नहीं की। तो बाद में कृष्ण सिंह जो था वो घबरा गया था और घबरा कर बाद में उसने इस चौरी कर को वापस से समाप्त कर दिया था। उसके बाद में नाइनटीन सिक्स में उन्नीस सौ छः में कृष्ण सिंह की मृत्यु हो जाती है। कृष्ण सिंह की मृत्यु होने के बाद में बिजौलिया का जो नया ठिकानेदार है वो कौन बनता है? पृथ्वी सिंह बनता है। और पृथ्वी सिंह ने आते ही एक और कर लगा दिया। वो कर कौन सा था? तलवार बधाई कर। तलवार बधाई कर नाम से एक और कर किसके द्वारा लगाया गया था? बिजौलिया की किसानों के ऊपर पृथ्वी सिंह के द्वारा लगाया गया था। इसका विरोध किया था और इस विरोध का नेतृत्व किसने किया था? साधु सीताराम दास ने और फतेह करण चारण के द्वारा किसानों के द्वारा इसका विरोध किया गया था। लेकिन इसकी अध्यक्षता, इसका विरोध का नेतृत्व किया था साधु सीताराम दास और फतेह करण चारण के द्वारा। तो ये दोनों नाम आप ध्यान में रखना, एग्जाम में यहाँ से क्वेश्चन पुटअप किया जा सकता है। साधु सीताराम दास किसानों में जन जागृति फैलाने के लिए मित्र मंडल संघ की स्थापना करते हैं। मित्र मंडल संघ की स्थापना किसके द्वारा की गई थी? साधु सीताराम दास के द्वारा की गई थी। साधु सीताराम दास बिजौलिया के राजकीय पुस्तकालय के पद के ऊपर कार्यरत थे, लेकिन साधु सीताराम दास ने इस कर के विरोध में इसका नेतृत्व किया था, जिसके बाद में ठिकानेदार पृथ्वी सिंह ने साधु सीताराम दास को हटा दिया और जो किसान थे जो इस कर का विरोध कर रहे थे उन किसानों को कैद कर लिया था, बंदी बना लिया था।
1914 में, 1914 में ठिकानेदार केसरी सिंह जो फर्स्ट वर्ल्ड वॉर हुई थी, प्रथम विश्व युद्ध, उसमें अंग्रेज़ों की सहायता की थी इसने, और ये वो शासक था, इसने अंग्रेज़ों की सहायता की थी, बिजौलिया किसान आंदोलन का ठिकानेदार, और बाद में इसने एक कर किसानों के ऊपर और लगा दिया। साधु सीताराम दास के द्वारा आग्रह किया गया तो ही विजय सिंह पथिक 1916 में इस बिजौलिया किसान आंदोलन में प्रवेश लेते हैं। एग्जाम में आता है कि विजय सिंह पथिक ने किसके आग्रह के ऊपर बिजौलिया किसान आंदोलन में प्रवेश लिया था, तो साधु सीताराम दास के द्वारा आग्रह किया गया था। अब विजय सिंह पथिक का मूल नाम भी कई बार एग्जाम में पूछ लिया जाता है, तो भूप सिंह विजय सिंह पथिक का मूल नाम था। यह उत्तर प्रदेश राज्य के बुलंदशहर जिले के गुढ़ावली गांव के निवासी थे और इसे सचिंद्रनाथ सान्याल ने गोपाल सिंह खरवा अजमेर की सहायता के लिए राजस्थान भेजा था। गोपाल सिंह खरवा और भूप सिंह ने अजमेर में सशस्त्र क्रांति के लिए हथियार एकत्रित करने का प्रारंभ किया था, हथियार एकत्रित करने शुरू कर दिए थे। पुलिस ने इनको पकड़ लिया था और टाटगढ़ के किले में कैद कर लिया था। बाद में वहां से भूप सिंह फरार हो गए थे और उन्होंने अपना नाम बदलकर विजय सिंह पथिक रख लिया था। ठीक है, विजय सिंह पथिक ने चित्तौड़ के निकट ही विद्या प्रचारणी सभा का गठन किया था और इसी समय साधु सीताराम दास ने विजय सिंह पथिक के विचारों से वो काफ़ी प्रभावित हो गए थे और बिजोलिया पहुंचने का साधु सीताराम दास ने विजय सिंह पथिक से आग्रह किया था। इसलिए विजय सिंह पथिक साधु सीताराम दास के आग्रह के ऊपर ही बिजोलिया पहुंचे थे और 1916 में उन्होंने इस आंदोलन में प्रवेश लिया था। देखिए 1916 में आंदोलन का केंद्र कौन सा था, तो बिजोलिया का उगमजी खेड़ा, उगमजी खेड़ा नाम की जो जगह है बिजोलिया की, वो 1916 में इस आंदोलन का प्रमुख केंद्र था। माणिक्यलाल वर्मा मेवाड़ राज के पत्र से त्यागपत्र दे देते हैं और वो भी इस आंदोलन से, बिजोलिया किसान आंदोलन से जुड़ जाते हैं। बाद में पथिक 1917 में हरियाली अमावस बेरी साल में ऊपरमाल पंच बोर्ड की स्थापना करते हैं। 1917 में विजय सिंह पथिक के द्वारा हरियाली अमावस को बेरी साल में ऊपरमाल पंच बोर्ड की स्थापना की गई थी और इस बोर्ड के जो पहले सरपंच थे वो किसको बनाया गया था, मन्ना पटेल को बनाया गया था। बाद में थोड़े समय बाद में इस ऊपरमाल पंच बोर्ड का नाम बदलकर बिजोलिया पंच बोर्ड नाम रख दिया गया था। एक चीज़ आप ध्यान रखना, ऊपरमाल जो पंच बोर्ड था जिसका नाम बदलकर बिजोलिया पंच बोर्ड रखा गया था, ये अलग चीज़ थी और 1916 में साधु सीताराम दास के द्वारा किसान पंच बोर्ड की स्थापना की गई थी, ये अलग बोर्ड था। इन दोनों बोर्ड को आप कंफ्यूज मत होना। विजय सिंह पथिक की जो द्वारा स्थापना की गई थी ऊपरमाल पंच बोर्ड, उसका नाम तो बिजोलिया पंच बोर्ड रखा गया और साधु सीताराम दास के द्वारा अलग से एक किसान पंच बोर्ड की स्थापना की गई थी 1916 में और विजय सिंह पथिक के द्वारा इसकी स्थापना 1917 में की गई थी। तो ये काफ़ी दोनों नाम हैं वो सेम से ही हैं, तो कंफ्यूज करने वाले हैं, कंफ्यूज मत होना आप यहाँ पर। देखिए माणिक्य लाल वर्मा के द्वारा किसानों में जनजागृति फैलाने के लिए कौन सा गीत गाया गया था? पंछीड़ा नाम से एक गीत गाया गया था। विजय सिंह पथिक के द्वारा बिजोलिया जो आंदोलन है उसको अखिल भारतीय विषय बनाने का कार्य किया गया था। कौन से समाचार पत्र के द्वारा? समाचार पत्र था, उसका नाम था प्रताप। प्रताप समाचार पत्र के द्वारा विजय सिंह पथिक ने बिजोलिया किसान आंदोलन को अखिल भारतीय विषय बनाने का कार्य किया था। और ये जो प्रताप समाचार पत्र था वो कानपुर से गणेश शंकर विद्यार्थी के द्वारा प्रकाशित किया गया था। काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये। उसके बाद में अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस में, अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस में मेवाड़ के जो फतेह सिंह थे वो मांडलगढ़ के हाकिम बिंदुलाल भट्टाचार्य की अध्यक्षता में एक त्रिस्तरीय जांच आयोग बिजोलिए भेजते हैं। इस त्रिस्तरीय जांच आयोग के जो अन्य सदस्य थे उसमें एक था ठाकुर अमर सिंह और दूसरे थे न्यायाधीश फैजल अली। और इस त्रिस्तरीय जांच आयोग ने ये सिफारिशें की थी कि बिजोलिया की जनता के ऊपर जो अनावश्यक लागतें और जो बेकार फरता हैं उनको समाप्त की जाए और जो किसान नेता को बंदी बना रखा है, कैद बना रखा है, उन नेताओं को फ्री किया जाए, उन नेताओं को मुक्त किया जाए। लेकिन मेवाड़ सरकार ने इस सिफारिशों के ऊपर कोई भी ध्यान नहीं दिया। ठीक है, तो ये बिजोलिया किसान आंदोलन के बारे में अभी अपन ने जितनी भी बात की है उसको एक बार मैं आपको जल्दी से रिपीट कर देता हूँ ताकि आप समझने में आपको आसानी हो। देखिए, बिजोलिया मेवाड़ रियासत के उपरमाल जागीर का भाग था। बिजोलिया मेवाड़ रियासत का प्रथम श्रेणी का परगना था। राजस्थान में किसान आंदोलन प्रारंभ करने की अगुवाई मेवाड़ रियासत के द्वारा की गई थी। भरतपुर के जगनेर निवासी अशोक परमार थे, उन्होंने बिजोलिया की स्थापना की थी। अशोक परमार को मेवाड़ महाराणा सांगा ने खानवा युद्ध में उसकी वीरता से प्रभावित हो गए थे और बिजोलिया की जागीर बाद में उनको प्रदान कर दी थी। बिजोलिया का जो प्राचीन नाम था वो विजयावली और विजयालय था। वर्तमान में जो बिजोलिया वो भीलवाड़ा में है। धाकड़ जाति के सर्वाधिक किसान यहाँ पर निवास करते थे। आंदोलन के प्रारंभ होते समय यहाँ का जो ठिकानेदार था वो रावत कृष्ण सिंह था, जबकि मेवाड़ का महाराणा कौन था? फतेह सिंह था। बिजोलिया की जनता के ऊपर चौरासी प्रकार की लाग बाग लगा रखी थी और यहाँ के जो किसान थे वो अपनी उपज का पचास प्रतिशत भाग लगान के रूप में देते थे। ये राजस्थान का सबसे बड़ा अहिंसात्मक किसान आंदोलन था। बिजोलिया किसान आंदोलन की जो शुरुआत थी वो अठारह सौ सत्तानवे में हुई थी। अठारह सौ सत्तानवे में बिजोलिया के गिरधारीपुरा गांव में एक किसान के मृत्यु भोज के ऊपर काफ़ी मात्रा में किसान एकत्र हुए थे, जिन्होंने कृष्ण सिंह के अत्याचारों से महाराणा फतेह सिंह को अवगत कराने के लिए नानजी और ठाकरी पटेल को उदयपुर भेजा था। महाराणा ने इसकी जांच के लिए हामिद हुसैन, जो कि एक राजस्व अधिकारी था, उसको भेजा था, जिसने किसानों की मांगों को उचित ठहराया, लेकिन मेवाड़ सरकार ने इसके ऊपर कोई भी कार्रवाई नहीं की थी, जिससे प्रभावित होकर कृष्ण सिंह ने नानजी और ठाकरी पटेल को बिजोलिया से निष्कासित कर दिया था। उन्नीस सौ तीन ईस्वी में कृष्ण सिंह ने उपरमाल की जनता के ऊपर चौरी की लाग नाम से एक और कर लगा दिया, जिसके तहत लड़की के विवाह के ऊपर पाँच रुपए की चौरी के रूप में देने होते थे। चौरी कर के विरोध में किसानों ने आखातीज यानी कि वैशाख शुक्ल तृतीय को खेतों की बुआई नहीं की, जिससे बाद में कृष्ण सिंह घबरा गया था और उसने इस चौरी कर को वापस से समाप्त कर दिया गया था। उन्नीस सौ छह ईस्वी में कृष्ण सिंह की मृत्यु हो गई थी और पृथ्वी सिंह बिजोलिया का नया ठिकानेदार बना था, जिसने बिजोलिया की जनता के ऊपर तलवार बंधाई नाम से एक और कर लगा दिया। इसी कर के विरोध में साधु सीताराम दास और फतेहकरण चारण के नेतृत्व में उपरमाल की जनता ने इसका विरोध किया था। साधु सीताराम दास ने बिजोलिया में किसानों की जनजागृति फैलाने के लिए एक मित्र मंडल संघ की स्थापना की थी। साधु सीताराम दास के द्वारा बिजोलिया में राजकीय पुस्तकालय के पद के ऊपर कार्यरत थे, जिन्हें पृथ्वी सिंह ने हटा दिया था और अन्य कई किसान नेता थे जिनको बंदी बना लिया था।
उसके बाद में 1914 ईस्वी में नए ठिकानेदार केसरी सिंह ने प्रथम विश्व युद्ध के दौरान अंग्रेजों की सहायतार्थ एक और कर लगा दिया था। साधु सीताराम दास के आग्रह के ऊपर विजय सिंह पथिक ने बिजौलिया किसान आंदोलन में उन्नीस सौ सोलह ईस्वी में प्रवेश किया था। विजय सिंह पथिक का मूल नाम भूप सिंह था और ये उत्तर प्रदेश राज्य के बुलंदशहर जिले के गुठावली गांव के निवासी थे। सचिंद्र नाथ सान्याल ने गोपाल सिंह खरवा की सहायता के लिए इनको राजस्थान भेजा था अजमेर में, और गोपाल सिंह खरवा और भूप सिंह ने अजमेर में सशस्त्र क्रांति के लिए हथियार एकत्रित करना शुरू कर दिया था। पुलिस ने इनको पकड़ लिया था और टाटगढ़ के किले में कैद कर लिया था, जहां से बाद में निकलकर भूप सिंह फरार हो गए थे और भूप सिंह ने अपना नाम बदलकर विजय सिंह पथिक रख लिया था। विजय सिंह पथिक ने चित्तौड़ के निकट विद्या प्रचारिणी सभा का गठन किया था और इसी समय साधु सीताराम दास ने पथिक के विचारों से प्रभावित होकर उन्हें बिजौलिया पहुंचने का आग्रह किया था। उसके बाद में उन्नीस सौ सोलह में विजय सिंह पथिक बिजौलिया पहुंचे और इस समय बिजौलिया का उदमजी खेड़ा आंदोलन का एक प्रमुख केंद्र था। इसी समय माणिक्य लाल ने मेवाड़ राजकीय पद से त्यागपत्र दे दिया और बिजौलिया किसान आंदोलन से जुड़ने का निर्णय लिया था। विजय सिंह पथिक ने उन्नीस सौ सत्रह में हीरा जो हरियाली अमावस्या है उसको बेरीसाल में ऊपरमाल पंच बोर्ड की स्थापना की, जिसका पहला सरपंच मन्ना पटेल था और इसी पंच बोर्ड का नाम बदलकर बाद में बिजौलिया किसान पंच बोर्ड रखा गया था। ध्यान रहे कि उन्नीस सौ सोलह में साधु सीताराम दास ने किसान पंच बोर्ड की स्थापना की थी। माणिक्यलाल वर्मा ने किसानों में जनजागृति उत्पन्न करने के लिए पंछीड़ा नाम से एक गीत गाया था और विजय सिंह पथिक ने कानपुर से गणेश शंकर विद्यार्थी के द्वारा प्रकाशित प्रताप नामक समाचार पत्र के माध्यम से बिजौलिया आंदोलन को अखिल भारतीय विषय बना दिया था। अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस में मेवाड़ महाराणा फतेह सिंह ने मांडलगढ़ के हाकिम बिंदुलाल भट्टाचार्य की अध्यक्षता में त्रिस्तरीय जांच आयोग बिजौलिया भेजा, जिसके अन्य सदस्य ठाकुर अमर सिंह और न्यायाधीश फैजल अली थे। इस जांच आयोग ने अनावश्यक लागतें और बेगार प्रथा को समाप्त करने तथा किसान नेताओं को कैद से मुक्त करने की सिफारिश की, लेकिन मेवाड़ सरकार ने इसके ऊपर कोई भी ध्यान नहीं दिया था। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स बनते थे बिजौलिया किसान आंदोलन से। पार्ट सेकंड आपको इसका जल्दी ही प्रोवाइड करवा दिया जाएगा। अपना सपोर्ट, अपना प्यार जरूर दिखाइए ताकि नेक्स्ट वीडियो आपको जल्दी ही प्रोवाइड हो सके। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for listening. God bless you all.